अमरनाथ धाम दर्शन करने कोरबा से गए नौ समेत प्रदेश के 11 श्रद्धालु भूस्खलन की वजह से फंस गए। कुछ श्रद्धालुओं का स्वास्थ्य खराब हो जाने की भी खबर है। साथ ही आर्थिक समस्या उत्पन्न भी हो गई है। जानकारी मिलने पर राजस्व मंत्री जयसिंह अग्रवाल ने व्यक्तिगत तौर पर बीस हजार रुपए उनके बैंक खाते में स्थानांतरित कराते हुए अपने ओएसडी को निर्देशित कर प्रभावित सभी श्रद्धालुओं को तत्काल आवश्यक हर सहायता पहुंचाने को कहा। उनके सकुशल घर वापसी के लिए आवश्यक प्रबंध करने के भी निर्देश दिए हैं। वार्ड क्रमांक चार के पार्षद सुरेंद्र प्रताप जायसवाल ने राजस्व मंत्री जयसिंह अग्रवाल को बताया कि अमरनाथ धाम दर्शन के लिए कोरबा व प्रदेश के श्रद्धालुओं का जत्था पिछले दिनों श्रीनगर दलगेट रोड पर हुए वर्षा व भूस्खलन के कारण फंस गया है। उनमें रजगामार निवासी ऋषभ यादव ने बताया कि तीन साथी भूस्खलन की चपेट में आ जाने के कारण अस्वस्थ हो गए थे। इनमें एक को अस्पताल में भर्ती करना पड़ा और उसका उपचार जारी है। यादव ने बताया कि उन्हें अनेक कठिनाइयों का सामना करना पड़ रहा है और साथियों की देखभाल के लिए अधिक समय तक रुकना पड़ा है, इसलिए उनके पास धन की भी समस्या उत्पन्न हो गई है। दर्शन का विचार त्याग कर सभी अपनी यात्रा बीच में ही समाप्त करते हुए वापस आने की मंशा से टिकट भी करवा लिए हैं, लेकिन साथियों की अस्वस्थता के कारण जम्मू तवी रेलवे स्टेशन तक नहीं पहुंच सके और उनका टिकट भी बेकार हो गया। राजस्व मंत्री जयसिंह अग्रवाल ने वीडियो कॉल के माध्यम से श्रद्धालुओं का हाल जाना और उन्हें धैर्य बनाए रखने की सलाह दी।